है वल्कम बैक मैं विवेक बिंद्रा इंटनाशनल मोडिवेशन स्पीकर लीडर्शिप कंसल्टेंट आपका स्वागत करता हूं नया फॉर्मला लेके आया हूं वी क्यूब आज का फॉर्मला है बिलीव बिहेव बिगेट ये तीन चीजे हैं पहले बिलीव फिर बिहेव फिर इसका हर्थ क्या हुआ हिंदी में कहते हैं विचार से आता है व्यवार से बनता है आपका व्यापार व्यापार सब चाहते हैं सब चाहते हैं बढ़िया व्यापार हो जाए प्रमोशन हो जाए प्रमोशन हो जाए देखे एक व्यापार तभी ठीक होगा जब विचार ठीक हो यह मैसे बहेवियर प्रडीश कब होता है जब लीव ठीक हो जाता है हर कॉर्परेट रिव्यू मीटिंग के अंदर एन्वल रिव्यू कौटली रिव्यू मंत्ली रिव्यू वीकली रिव्यू सारे बॉसे रिजल्ट मांग रहे हैं सबको आउटपुट चाहिए आउटपुट तब ही ठीक होगा जब इन्पुट ठीक होगा रिजल्ट ठीक करना है तो डूइंग ठीक करो डूइंग ठीक करना तो पहले बीइंग ठीक करो बीइंग से ठीक होता है डूइंग और डूइंग से आता है आपका रिजल्ट इसलिए रिजल्ट के पीछे नहीं जाना है पहले गरीब परिवार में इनका जनम हुआ जो की न्यूयोक के पास है, माइकल जॉर्डन को बास्केट बॉल का भगवान क्यों माना जाता है, वो तो बाद की बात है, पहले बात करते हैं, उनके बच्छपन की जब वो दस बारा साल के छोटे थे गरीब परिवार के अंदर चार प दilliड़ भान जान दीजेगा, माइकल ये नहीं बोले, कि नहीं होगा, माइकल ये सोचते थे, कैसे होगा और यही माइकल की खास बात ही, कब हुन, भीलीव, भीएव, बिगेट, अपने आप रिजड़ आएगा, जब आप ये सोचेंगे, कैसे होगा, ये नहीं सोचना, नह माइकल जॉर्डन ने टीशिट को धोया उसको अराम से तै किया सीधा किया फोल्ड किया बजार में चले गए दूर तक आठ घंटे गुमते रहे सड़क में बड़ी मुश्के से दो डॉलर की रिल्वेस्टेशन के पास किसी को बेच के आई माइकल जॉर्डन वापिस घर आए पिता जी को बोले पिता जी ये दो डॉलर है पिता जी बोले ओ यू डेड वेल इन लाइफ वेरी गुड वेरी गुड अगर चार दिन के बाद पिता जी दुबारा बोले बेटा माइकल ये टीशिट कितने की होगी पापा एक डॉलर गुड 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 आज इसक ये दोस्त के साथ मिलके एक आइडिया आया, मिक्की माउस का स्टीकर लिया, उसको टीशिट के उपर पेस्ट कर दिया किसी तरीके से, और फिर बजार में दुबारा लेके गया, ऐसे स्कूल में जहां बहुत रही सो के बच्चे पढ़ते थे, वहां जाके बाहर बोले लगा, ये टीशिट बील डॉलर की, मिकी माउस टीशिट बील डॉलर की, मिकी माउस टीशिट बील डॉलर की, एक बच्चे ने जिद कर दी, उसके पिताजी ने टीशिट भी दिलाई, पांच डॉलर टिप पे दिया, पच्चेट डॉलर माईकल ने पिताजी को दिये, पिताजी ब अब क्या है पिटा टीशर्ट कितने की एक डॉलर गुड पिछली बार कितने की बेजी शक़े कि हो पॉली बूरें सबसे खुबसूरत अक्ट्रेस वारा उनके पास की शहर में आई हुई है एक प्रेस कॉन्फरेंस करने के लिए माइकल को आइडिया आ गया बड़े सारी पोस्टर में कुछ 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 लिखा टीशेट उठाया रातो रात भागया ट्रेन पकड़ के शहर पहुंचा जहां प्रेस कॉन्फरेंस कर रही थी हॉलिवुड की सबसे खूब सुरूत आक्टरे दियान दीजेगा वो ना नहीं कर पाई फारास को बहुत संदर आटोग्राफ दे दिया और उसके बाद क्या था माइकल तुरंत बजार में गए और जाकर के वहीं पर छोटा सा स्टाल लगाया बोला फारास सबसे खूबसूरत हॉलिवुड की आक्टरिस का आटोग्राफ क यह हुआ टीशेट केवल 200 डॉलर में भीड लग गई वहीं भीड लग गई पहली बार में 8 घंटा लगा टीशेट बेचने में दूसरी बार में 4 घंटा और तीसरी बार में केवल 4 मिनिट लगे बहुत बढ़ी भीडा गई मैं लूँगा 200 डॉलर क्या मैं 300 दे रहा हूं मै पीछे से भीड में एक आवाज आई, मैं दो हजार डॉलर दे रहा हूँ, और टी-शिट में ही लेके जाऊँगा, चार मिनिट के अंदर, दो हजार डॉलर की टी-शिट बेची, और माइकल उसके बार अपने पिता के पास गए, दो हजार डॉलर लेके, पिता जी की आख में ह हजा आए, बोले बेटा माइकल, अब तो जिन्दगी में कुछ भी कर सकता है, अब तो जिन्दगी में कुछ भी कर सकता है, और यही हुआ, यह वही बच्चा था, जिसको बास्केटबॉल का भगवान माना जाने लगा, पिया की इतिहास में इसने इतने रिकॉर्ड जाने वाला हूं, इसके ओपर मेरा एक उपन हाउस प्रोग्राम भी हो रहा है, बहुत भीड़ा रही है, लोग आ रहे हैं, अगर आप भी अटेंड करना चाहते हैं, जरूर आईएगा, अगर नहीं अटेंड कर पारें, कोई बात नी, वीडियो जगातार देखते रही है, इस वीडियो से किसी का फायदा हो, शेयर जरूर कर दीजेगा, सब्सक्राइब नाओ, अभी तक नहीं किया कर लो, जरूर फ्री वीडियो मिलते रहेंगा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद,